व्रत में कौन कौन सी वस्तुएं हविष्य कही गई हैं? जिस व्रत की कोई विधि नहीं बतलाई गई है उसमें क्या करना चाहिए? जिस व्रत का उद्यापन नहीं बतलाया गया उसमें क्या करें? व्रत में सूतक लग जाने पर, आशौच हो जाने पर, स्त्रियों को रजस्वला हो जाने पर अथवा ज्वर आदि रोग हो जाने पर क्या करना चाहिए? इन सभी प्रश्नों के उत्तर को शास्त्र प्रमाण से इस वीडियो में जानेंगे। चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। हम इसी तरह की प्रामाणिक वीडियो लाते रहते हैं। वीडियो महत्वपूर्ण है इसलिए इसे पूरा अवश्य देखिएगा। अन्य लोगों को भी शेयर करना मत भूलिएगा। आइए इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। Vrat Ke Niyam, विधि, व्रत में निषेध, व्रत भंग हो जाने पर क्या करें, व्रत में क्या खाएं क्या ना खाएं, ऐसे बहुत से प्रश्न हमसे पूर्व में किए गए थे, जिनके संबंध में हमने पहले दो वीडियो बनाए हुए हैं। यदि आपने उन्हें नहीं देखा है तो आई बटन में जाकर के देख सकते हैं। यह तीसरी वीडियो है। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि व्रत में कौन सी वस्तुएं हविष्य कही गई हैं, अर्थात जिसे देवता को अर्पण कर सकते हैं। देवता के निमित्त जो भोग आदि हम बनाते हैं उसे हविष्य कहते हैं। कहा गया है, तिल मूंग को छोड़कर चना आदि जो छिलका युक्त उड़द इत्यादि और मूली आदि क्षार वस्तु, लवण, मधु, मांस आदि को त्याग दें। सावा, नीवार, गेहूं व्रत में हितकर हैं। धान, मूंग, जौ, तिल, कंगुनी, कुल्थी आदि लाल से भिन्न वर्ण वाला मूली, सूरण आदि कंद, सेंधा, सामुद्र नमक, गाय का दही, घी, दूध, कटहल और आम का फल, नारियल, हर्रे, पीपल, जीरा, सौंठ, इमली, केला, बड़हर और आंवला, गुड़ को छोड़कर ईख का विकार यदि तेल में न पके हों तो इसे हविष्य कहते हैं। कहीं पर गाय का घी, मट्ठा और भैंस का घी भी हविष्य माना जाता है। अब हम यह जानेंगे कि जिस व्रत का कोई विधान नहीं बतलाया गया है उस व्रत में क्या करना चाहिए। जिस व्रत में कोई विधि नहीं कही गई है उसमें मासे आदि तौल के सोने अथवा चांदी की प्रतिमा पूजी जाती है। कहा गया, अनुक्त व्रत विधि स्थले मासादि परिमित सुवर्ण रजतादि प्रतिमा पूज्या। द्रव्यानुक्ता वाज्य होमः देवतानुक्तो प्रजापतिः मंत्रानुक्तौ समस्त व्याहृतयः संख्यानुक्तावष्टोत्तर शतमष्टाविंशति।
विंशतिरष्टौ वा होम संख्या। उपवास कृते ब्राह्मण भोजनम तत्सांगतार्थम। होम में द्रव्य के नाम न होने पर घृत से हवन करना चाहिए। जहाँ देवता का नाम नहीं कहा गया है वहाँ प्रजापति देवता होते हैं। मंत्र नहीं कहने पर संपूर्ण व्याहृति ही मंत्र है। जहाँ संख्या नहीं बतलाई गई है कि कितना हवन करना है वहाँ 108, 28 या 8 बार होम करना चाहिए। उपवास करने पर उसकी सफलता के लिए ब्राह्मण भोजन करवाना चाहिए। जिस व्रत का उद्यापन आदि नहीं बतलाया गया है अब हम उसके विषय में जानेंगे। उद्यापनानुक्तौ गाम सुवर्णम वा दद्यात् विप्रवचनात् व्रत सांगता प्रियवचनं च दक्षिणान दत्वैव ग्राह्यम सर्वत्र गृहीत व्रतत्यागे चांडाल तुल्यत्वम विधवाभिर्व्रतादौ चित्ररक्तादिवस्त्रं न धार्यम श्वेतमेव धार्यम। कहते हैं कि जिसका उद्यापन नहीं कहा गया है उस स्थान पर गोदान या सुवर्ण दान करना चाहिए। ब्राह्मण के वचन से व्रत संपूर्ण हो जाता है। दक्षिणा देकर ही ब्राह्मण से वचन ग्रहण करना चाहिए। अर्थात अगर ब्राह्मण कह दे कि आपका यह व्रत पूर्ण हुआ तो समझ लेना चाहिए कि आपका व्रत पूर्ण हो गया। स्वीकृत व्रत के त्याग करने पर चांडाल तुल्य होता है। यदि आपने कोई व्रत प्रारंभ कर दिया और उसे बीच में छोड़ दिया तो उसे कहते हैं कि वह चांडाल तुल्य हो जाता है। व्रत की अवस्था में विधवा को श्वेत वस्त्र पहनना चाहिए, रंगा हुआ वस्त्र नहीं पहनना चाहिए। यदि आ, कोई विधवा महिला है और कोई व्रत कर रही हैं तो उन्हें हमेशा श्वेत वस्त्र पहनकर ही व्रत को करना चाहिए। अब हम जानेंगे कि सूतक, रजस्वला एवं ज्वर आदि होने पर व्रती को क्या करना चाहिए। सूतकादौ स्त्रीणां रजोदोषादौ ज्वरादौ च गृहीत व्रतादौ शारीर नियमान स्वयं कुर्यात्, पूजादिकमन्य द्वारा कारयेत, अपूर्वारंभस्तु सूतकादौ न भवति। कह रहे हैं कि स्त्रियों को व्रत में सूतक या आशौच प्राप्त होने पर या रजस्वला होने पर अथवा ज्वर आदि रोग हो जाने पर शरीर के नियमों को स्वयं करे, पूजा आदि दूसरे से करावे। अर्थात अगर ये चीज़ें उपस्थित हो जाती हैं तो व्रत तो स्वयं को करना चाहिए, लेकिन पूजन दूसरे से करा सकते हैं। अब पूजन किससे कराना चाहिए यह हम इससे पहले वाली वीडियो में बता चुके हैं, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। काम्ये प्रतिनिधिर्नास्ति नित्ये नैमित्तिके च सः काम्योपक्रमादूर्ध्वं केचित् प्रतिनिधिं विदुः न स्यात् प्रतिनिधिर्मन्त्रस्वादिदेवाग्निकर्मसु नापि प्रतिनिधातव्यं निषिद्धं वस्तु कुत्रचित्। आगे बतला रहे हैं कि नवीन व्रतारंभ सूतक और रजोधर्मादि में नहीं होता। अगर आपको कोई नया व्रत शुरू करना है, उपवास शुरू करना है, तो सूतक में न शुरू करें, और यदि आप रजस्वला हैं तो भी नया व्रत आपको नहीं शुरू करना चाहिए। पहले से जो आप व्रत कर रहे हैं उसके बीच में यदि सूतक उत्पन्न हो जाए या आप रजस्वला हो जा रही हैं तो आप उस व्रत को जारी रखें, पूजा आदि किसी दूसरे से कराएं। काम्य कर्म में प्रतिनिधि नहीं होता, प्रतिनिधि तो नित्य और नैमित्तिक कर्म में होता है। काम्य कर्म में भी आरंभ के अनंतर कुछ लोग प्रतिनिधि मानते हैं। मंत्र का, स्वामी का, देवता का और अग्निकर्म का प्रतिनिधि नहीं होता। निषिद्ध वस्तुओं का भी कोई प्रतिनिधि नहीं होता। यह बतला रहे हैं कि भाई किस किस चीज़ का प्रतिनिधि आप नियुक्त कर सकते हैं, किस कर्म में नियुक्त कर सकते हैं अपनी जगह किसी और को प्रतिनिधि। तो इन्होंने कहा कि अगर कोई आप काम कर्म कर रहे हैं तो उसमें प्रतिनिधि नियुक्त नहीं हो सकता, लेकिन किसी के मत से यह भी है कि आप प्रतिनिधि नियुक्त कर सकते हैं। अब हम जानेंगे कि यदि कई व्रत एक साथ पड़ जाएं, जिसे व्रत सन्निपात कहते हैं, तो फिर हमें क्या करना चाहिए। कहा गया है, व्रतादि सन्निपाते दान होमाद्य विरुद्धम क्रमेण कार्यम विरुद्धे तु नक्त भोजनोपवासादावेकम स्वयं कृत्वा अन्यत पुत्र भार्यादिना कार्येत। कई व्रतों के एक साथ पड़ जाने पर दान, होम आदि अविरुद्ध कर्म क्रम से करना चाहिए। जो विरोधी हों, नक्त उपवास आदि हैं, एक को स्वयं करे, दूसरे व्रत को पुत्रादि से कराए। अर्थात मान लीजिए कि दो व्रत एक साथ पड़ गए, एक में आपको सायंकाल भोजन कर लेना है, एक में व्रत ही रहना है, तो ऐसे व्रत को एक को स्वयं कर ले तथा दूसरे को अपने पुत्र आदि से कराना चाहिए। आशा है वीडियो आप सबके लिए उपयोगी होगी। यदि आपकी कोई शंका है, प्रश्न है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक तथा शेयर करना मत भूलिएगा। प्रामाणिक व्रत पर्व त्योहार, ज्योतिष, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।